Hey Louise, how you all? आप सभी लोगों को एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बढ़ते हैं ट्वेल्व ट्वेल्व रीडिंग्स की तरफ। आप सब लोगों ने आई गेस दिवाली धनतेरस का वीडियो पोस्ट देख लिया होगा जो मैंने कल पोस्ट कर दिया था। आई होप आप सब तक रेमेडीज़ क्लियर क्लैरिटी के साथ पहुंच गई होंगी। आज जो हम रीडिंग्स की बात करने वाले हैं, आज जो आज हम रीडिंग्स देखने वाले हैं, आज हम चेक करेंगे आपके पार्टनर की कलेक्टिवली करंट एनर्जीज़ और उसी के साथ ही साथ हम सब मिलकर चेक करेंगे सबसे पहले श्री कृष्ण भगवान जी का आपके रिलेशनशिप के लिए क्या मैसेज है, श्री कृष्ण भगवान जी का आपके रिलेशनशिप के लिए क्या एक गाइडेंस आ रहा है, क्या चीज़ श्री कृष्ण भगवान जी आप तक पहुंचाना चाह रहे हैं in terms of your relationship. So video को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब फॉलो करना ना भूलें। आज रात को हम नए वीडियोस की तरफ पहुंचेंगे और ये दिवाली स्पेशल है तो for the negative negativity removal I am going to post some sort of meditation, right, क्योंकि ये एनर्जीज बहुत हाई हैं till the time of Diwali. तो हमें अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रखना है, हमें अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा हैप्पी रखना है, खुश रखना है। तो उसके लिए आज रात को मैं आप सब लोगों के लिए पोस्ट करने वाली हूँ। जी हाँ, आप सब लोगों के लिए पोस्ट करने वाली हूँ एक negative negativity removal spell, right, जो आप लोग कभी भी कर सकते हो जब आप बहुत नेगेटिव फील कर रहे हो या जब आप बहुत परेशान हो रहे हो। सो आज मैं वो वीडियो पोस्ट करने वाली हूँ फॉर ऑल माय व्यूअर्स। चलिए बढ़ते हैं रीडिंग्स की तरफ, लेकिन रीडिंग्स को स्टार्ट करने से पहले लेंगे श्री कृष्ण भगवान जी का मैसेज फॉर योर रिलेशनशिप और फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे रीडिंग्स की तरफ। चलिए चेक करते हैं कि श्री कृष्ण भगवान जी मेरे व्यूअर्स को उनके रिलेशनशिप के लिए क्या एक गाइडेंस, क्या एक मैसेज देना चाह रहे हैं। श्री कृष्ण भगवान जी मेरे व्यूअर्स को उनके रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। श्री कृष्ण भगवान जी आज एकादशी वाले दिन मेरे व्यूअर्स को उनके रिलेशनशिप के लिए प्लीज़ गाइडेंस दीजिए और बताएं कि उनके लिए रिलेशनशिप के लिए क्या एक संकेत है, क्या एक मैसेज है जो उनके लिए जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए बढ़ते हैं रीडिंग्स की तरफ। पहला कार्ड आया है that is let your inner beauty shine, ठीक है, the joy of friendship, the joy of relationship. And third card आया है that is start to share if you have others, remember that gonna golden rule that you give you you get back. Okay, तीनों कार्ड्स हमारे सामने आ गए हैं। तो श्री कृष्ण भगवान जी का क्लियर मैसेज मेरे व्यूअर्स के लिए जो आ रहा है, सबसे पहला मैसेज आ रहा है दैट इज आपका रिलेशनशिप बहुत ही स्टेबल, बहुत ही बेटर होगा जब आप अंदर से उसमें खुश होगे। अंदर से मतलब जब आपका सेटिस्फैक्शन हाई होगा। When your satisfaction is high, automatically your relationship will be better, your, your relationship will even grow better. आप जब तक अंदर से खुश नहीं हो, जब तक आपको अंदर से रिलेशनशिप के लिए खुशी नहीं है, तब तक आपको चीज़ों में स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, तब तक आपको चीज़ों में बदलाव नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कि बस हाँ रिलेशनशिप नाम का है तो चल रहा है तो चल रहा है, नो। इनर ब्यूटी या that is your inner self is going to be very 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 satis you know full of satisfaction. उससे आपको आपके रिलेशनशिप में बहुत जल्दी बदलाव दिखेगा। ये समय रिलेशनशिप को एंजॉय करने का है, ये, ये समय आपके रिलेशनशिप में you know positivity का है। बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट्स आने वाले हैं, बहुत अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स आने वाली हैं। लेकिन श्री कृष्ण भगवान जी क्लियर बोल रहे हैं कि आप लोग दोनों के बीच में रिलेशनशिप तो बाद में है, बट पहले you guys are very good friends. तो आपको उस फ्रेंडशिप को ख़त्म नहीं होने देना है। हो सकता है कभी कभार आप लोग के बीच में कुछ चीज़ों को लेकर एक प्रॉपर क्लैरिटी नहीं बन पाती होगी और आप लोग सेपरेट हो जाते होंगे, लड़ाई झगड़े हो जाते होंगे। तो श्री कृष्ण भगवान जी का क्लियर मैसेज आया है कि आप लोग रिलेशनशिप में हो वो बात अलग है, लेकिन रिलेशनशिप से पहले आप दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हो, बहुत क्लोज फ्रेंड्स हो, तो आपको उसको नहीं भूलना है। थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आई है, that is जो आपको चाहिए वो सब आपके पास है, जो आपको चाहिए वो सब आपके पास है और आने वाला समय आपको और भी चीज़ें देगा। लेकिन आपको सेल्फिश नहीं बनना है, आपको आगे बढ़ना है, आपको लोगों के साथ चीज़ों को शेयर करना है। Always remember that whatever you will give you will get. जो आप रिलेशनशिप में दोगे वही आप पाओगे। Maybe your partner might be acting so rude, so negative, लेकिन आप भी अगर सेम वैसे ही बन जाओगे तो आप दोनों के रिलेशनशिप में कोई बदलाव या कोई चेंजेस नहीं आएंगे, राइट? तो क्लियर मैसेज डिवाइन का आ रहा है, that is you need to share, share the love. अब ये यहाँ पर इसका मतलब ये है कि आप दोनों को एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ रिलेशनशिप की ग्रोथ पर वर्क करना है, रिलेशनशिप के फ्यूचर पर वर्क करना है। एकादशी का मैसेज तो बड़ा प्यारा आया हुआ है। एंजॉय करें ये ब्यूटीफुल टाइम को, ये ब्यूटीफुल समय को, क्योंकि ये एक अच्छा समय बहुत अच्छे इंडिकेशंस को भी ला रहा है और साथ ही साथ आपके रिलेशनशिप को ग्रो करता हुआ दिखाई दे रहा है। डिवाइन गाइड करें आज पार्टनर की कलेक्टिवली करंट एनर्जीज क्या है, आज व्यूअर के पार्टनर की कलेक्टिवली करंट एनर्जीज क्या है, आज क्या सोच रहे हैं पार्टनर मेरे व्यूअर के लिए, प्लीज़ गाइडेंस दीजिए। श्री कृष्ण भगवान जी गाइडेंस दीजिए मेरे व्यूअर्स को, आज क्या सोच रहे हैं व्यूअर के पार्टनर व्यूअर के लिए, आज की सिचुएशन के बारे में प्लीज़ गाइडेंस दीजिए through the tarot card readings की आज पार्टनर की कलेक्टिवली करंट एनर्जीज क्या है। ओ my God, three of swords का कार्ड आया है। पहला ही कार्ड आज बड़ा ही Seven of Pentacles, we have the Chariot, we have Strength, we have Queen of Cups and we have bottom deck the Star. या तो रीसेंट बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग हुई है, रीसेंट बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए हैं, रीसेंट बहुत ही ज़्यादा सिचुएशन नेगेटिव हुई है। ये समय ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोग बस चीज़ों को सोच रहे हो। आज पार्टनर ओवर थिंकिंग ज़्यादा कर रहा है और फ्यूचर को लेकर मुझे सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये समय आज रिलेशनशिप का ऐसा दिखाई दे रहा है, that is एक उम्मीद दिखाई दे रही है। No matter how much you guys have recently fought, आप लोग के कितने झगड़े हुए हैं, लड़ाई झगड़े हुए हैं, चीज़ें सेपरेट हो गई हैं, चीज़ें ख़राब हो गई हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कल एकदम से ही आप दोनों के बीच में चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हों, जिसकी वजह से आज इनकी एनर्जी ऐसा आ रही हो, या रिसेंट आप लोग के बीच में एक, एक बहुत गंदी फाइटिंग हुई हो जिसकी वजह से आप दोनों कम्युनिकेट नहीं कर रहे हो। पार्टनर थोड़ा कंफ्यूज है, क्या करूं, कैसे करूं, बेटर करूं, नहीं करूं, एक कंफ्यूजन में खड़े हुए हैं कि मैं कौन से पाथ पर जाने का ट्राई करूं। लेकिन देखो कितना प्यारा मैसेज आया है, होप का कार्ड आया है, मिरेकल का कार्ड आया है कि अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि चीज़ें ख़त्म हो गई हैं या चीज़ें एंड हो गई हैं, there is still a hope. तो इस सिचुएशन में अपने आप को इमोशनल मत करो, इस सिचुएशन में थोड़ा प्रैक्टिकल होकर इस रिलेशनशिप के लिए मेहनत करो, इस रिलेशनशिप के फ्यूचर के लिए मेहनत करो, क्योंकि रहना आप भी चाहते हो, रहना वो भी चाहते हैं, स्टेबिलिटी आप भी चाहते हो, स्टेबिलिटी वो भी चाहते हैं। लेकिन ये समय आप दोनों के लिए एक बहुत कठिन समय है जिसको आपको बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ, बहुत ही पावर के साथ डील करना है। तो ये एक जर्नी ऐसी दिख रही है रिलेशनशिप की, ये एक टाइम रिलेशनशिप का ऐसा दिख रहा है जहाँ पर अपसेट आप दोनों हो लेकिन आगे बढ़ना चाहते हो। इसलिए देखो पहला मैसेज श्री कृष्ण भगवान जी का क्लियरली आया था कि आप लोग रिलेशनशिप में बाद में हो लेकिन पहले आप लोग एक अच्छे फ्रेंड हो। तो आपको इस फ्रेंडशिप को एंजॉय करना है और इस फाइटिंग में मैं तो बोलती हूँ कि हमें फ्रेंड्स बन के रिजॉल्व करना चाहिए, then we should start with the relationship again. So stop being so emotional right now. Unexpected miracle, unexpected hope दिख रही है जिससे फिर से चीज़ें स्टेबल होंगी, क्योंकि फ्यूचर इस रिलेशनशिप का है। भले अभी चीज़ें बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं बट डीप डाउन अगर आपने इस सिचुएशन को थोड़े स्ट्रेंथ के साथ, थोड़े पावर के साथ डील कर लिया, आने वाला टाइम रिलेशनशिप का और स्टेबल होने वाला है। सेलिब्रेशन का टाइम है, दिवाली का टाइम है। Make yourself more positive, more happy, stop being so emotional और थोड़ा माइंड से चीज़ों पर वर्क करना स्टार्ट करो। Work on the manifestation technique. 11 11 portal is coming for everyone. So अपनी एनर्जीज हाई रखें, फाइटिंग्स पर फोकस ना करें, नेगेटिविटी पर फोकस ना करें। न्यू मून मेरे व्यूवर्स के लिए आ रहा है तो रेमेडीज़ पर वर्क करें। मिलते हैं रात को 8 बजे न्यू वीडियो के साथ, एक बहुत ही प्यारे मेडिटेशन के साथ। ऐसा मेडिटेशन जो आपकी इंस्टेंट नेगेटिविटी को ख़त्म करेगा और आपके सेल्फ लव, आपकी मैनिफेस्टेशन को फास्टन करेगा। अब मैं बोलूँगी नहीं है, जब आप लोग करोगे तब आप खुद आपको रिजल्ट्स मिलेंगे और आप मुझे खुद बताओगे। सो, मिलते हैं रात को आठ बज के आठ मिनट पर नए वीडियोज़ के साथ। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो करना ना भूलें।
बाकी चैनल्स को भी प्यार दें, सपोर्ट दें। जो मैंने नया टैरो चैनल स्टार्ट करा है सिचुएशंस के बेस्ड पर, वहाँ पर भी अपना सपोर्ट बनाए रखें। राधे राधे।